हेलो फ्रेंड, वेलकम टू सिविल ग्यान प्लीज वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा सेयर करें तो दोस्तों, आज हम आपके लिए जो टॉपिक लेका हैं वो है ग्रेड आफ कॉंक्रीट कॉंक्रीट को उसके स्ट्रेंद के हिसाब से और रेशियो के हिसाब से अलग-अलग ग्रेड में बाटा गया है जो M5 से लेके M100 तक ग्रेड होते हैं लेगिन नॉर्मली M25 तक हम यूज करते हैं, नॉर्मली फॉम में M25 के उपर जो जाता है वो एक special case होता है और इस special case के situation में हम उस concrete को design करते हैं उसके strength के हिसाब से उसके ratio को design करते हैं और तब जाके M25 के बाद जो भी हम use करते हैं वो design form में use करते हैं तो grade में जो M5 से लेके M25 तक होता है, वो नॉर्मल मिक्स होता है और M30 से M100 तक जो भी होता है वो design mix होता है वो normally amuse नहीं करते हैं वो design mix होता है चलिए तो समझते हैं आखिर ये M5, M10, M50, M20, M25 जो भी है वो क्या होता है तो M जो होता है वो mixture को सो करता है जो की cement, sand और aggregate का जो mixture होता है M उसको सो करता है M for mixture और जो number होता है 5, 10, 50, 20, 25 ये compressive strength को सो करता है M means mixture of cement, sand and aggregate वो M होता है और जो compressive strength होता है उसका मतलब होता है 28 दिन के curing के बाद newton per mm square उतना compressive strength होना चाहिए जैसे कि अगर हम M5 को लेते हैं तो अगर हम 28 दिन उस concrete का curing करते हैं तो 28 दिन के curing के बाद उसका strength 5 newton per mm square का होना चाहिए तो आई हम आपको अब बात करते हैं ratio of mixture का क्या होता है M5, 10, 20, 25 इन सब का ratio क्या होता है तो ratio of mixture में जो होता है cement, scent और aggregate के ratio में हम उसको बताते हैं जैसे M5 हो गया तो M5 का होता है 1 ratio 5, ratio 10 इसका मतलब हो गया कि 1 cement होगा, 5 scent होगा और 10 aggregate होगा इसका use हम अक्सर PCC में करते हैं M7.5 का use हम करते हैं PCC में इसका ratio होता है 1 ratio 4, ratio 8 M10 का होता है 1 ratio 3, ratio 6 इसका भी use हम PCC में करते हैं M15 का होगया 1 ratio 2, ratio 4 इसका use हम RCC में कर सकते हैं अगर चाहिए तो हम RCC में इसका use कर सकते हैं M20 का होगया 1 ratio 1.5, ratio 3 इसका यूज अक्सर हम RCC में करते हैं और ज़्यादा तर M20 का ही यूज होता है RCC, Trimix, Flooring, Column, Beam, Slave हर जगा इसका यूज होता है और M25 सबसे Standard Grade होता है इसका यूज भी हर जगा RCC में जहां भी reinforcement होता है इसका यूज बड़े आसानी से हम कर सकते हैं तो यह था आपका Great Subconcrete यह वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज कमेंट सेक्षन में बताइए और प्लीज हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें वीडियो को लाइक करें और जितना हो सके ज़्यादा ज़्यादा सेयर करें थैंक यूज